कर देखे जयसा कि बताऊं आपको तो यह जो आपके पार्ट का यह कन्वेंस्डल के यह तरीक़ का है एच ही है है हैज के ब्ला के पार्ट होते हैं देखे यहाँ पर क्या है कि जो भी नलिंग है आपका स्टेकृ वो सब्जेक्ट बताएं इस तरीकिक का होगा आपको जिसके पाथ दिखेंगे लडविंगे और यही पर में दिखाएंगे जब आप इसको भाटबिगों दिखाएंगे तो इस तरीके से अफ़े मटेरियल नही माटेरियल वो होता है जिसमें आप चुह कंक्रेट दिखाते हो आरण दिखाते हो पुड दिखाते हो यह सब माटेरियल में आएगा यह माटेरियल में नहीं है यह मसीम पार्ट के अंदर आपका है तो इस चीज़ों को आप समझने की कोसिस करें और जब भी आप ड्राइंगे बताएंगे या बनाएंगे दोनु बाते क्या रहा हूं बनाएंगे या बताएंगे तो सिंबल्स का जरा धान रखें अगर कोई अलग सिंबल्स यूज कर रहे हैं तो आप उसके बारे में इंडिकेट जरूर करें कि आपके बनाएंगे ड्राइंग का या आप जो इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं वो पूरी तरीके से यही है क्योंकि देखिए सिंबल अगर आपको नहीं पता होगा तो आपको अपना खुद का सिंबल बनाना होगा यह वहां तक चल सकता है जहां पर आपका कमपंड nieson नहीं है जेकिन आपका कंपंड slash n रहेगा तो आपको करना ही करना अब यह ऐसा नहीं कर सकते हैं कि जैसे यह टाइमेंट वाले को आप बना दे इस्टेट वाला और कह दें कि यह है हमारा इस्टेट लर्विंग ठीक न यह नहीं होगा लमसं का फरक हो सकता है पूरा पूरा का फरक नहीं हम दे सकते हैं ठीक इस तरीके से हम जो है इसको यूज करते हैं कि और इसके पराट को देखियर अब यहाँ पर बात करते हैं स्क्वायरंड्वक यूज क्यान बात करें इसवाला टिश्वार्ट गर्वक स्का सर्कील होगा और यह जो यहां से ऐसे आ रहा है इसस़ा मैंने वीडियो भी बनाया है अप लोगों के कि ताकि आप लोग इस चीज को देखें और समझें देखिए कुछ है जो आपके कैड में मिलेगा कुछ चीजें आपको मिलेंगी पर सभी चीजें अगर आप चाहें कि मिल जाए हैच में तो नहीं ऐसा नहीं है आपको ब्लॉंक बना करके ही काम करना पड़ेगा और उसी के सिस्टम के हिसाब से आपको चलना पड़ेगा इतना जान दीजे तो बैं आपको एक एक करके जो आपके टॉपिक है उनको मैं क्लियर करते जाओंगा ताकि आपको आगे कोई दिक्कत ना हो इस तरीके से आप अपने जितने भी मतलब पार्ट होंगे उस हिसाब से आप जो है कि पड़ लेगी तो यह थिविरी का पार्ट है इसको आप समझ देखें किस तरीके से बनाना है और यह आपको वीडियो पर लेबल भी है आप देख लीजेगा आपको सभी लाइन को भी ध्यान लखना है ताकि जो है आप अच्छे से अच्छा जो है इसका को बना सकी है को एक और यह तो केवल आपको समझानी के लिए कहा था कि कंवेंशनल रिप्रेजेंट जो है आपको पता हो हो अधर वाइज कंवेंशनल र्यप्रेजेंट थे एक बहुत धी छोटा सा पार्ट आपके लिए उससे बड़ा पार्ट अब यह आगे बहुत- component and material ठीक है तो यह material पीछे का हो चुका है और यह जो है आपका machine component है यह जितने भी है यह component है उसको कैसे दिखाते हैं तो यह जो था यह पहला वाला था अग इसी में आपको दूसरा वाला जो topic है वो मैं बताता हूँ कि वो किस तरीके से बनता है